द्वापर युक की बात है, एक बार पांडू पुत्र धर्मराज युधिष्ठिर भगवान श्री कृष्ण के पास गए और हाथ जोड़ कर बोले, भगवान श्री क्रिष्ण ने युधिष्ठिर से कहा, हे राजन, ये एका दशी बड़े पुन्य वाली तथा स्वर्ग और मोक्ष को देने वाली है, वामना इसका नाम है और ये सब पापों को दूर करने वाली है, हे नृप, इस एका दशी को जैनती एका दशी भी कहते हैं, इसकी केवल कथा सुनने से ही सब पाप नश्ट हो जाते हैं, मनुष्यों के लिए इससे अधिक फल वाजपेय यग्यका भी नहीं कहा गया है, जैन्ती एकादशी का उत्तम व्रत पापियों के पापों को नश्ट करने वाला है इसलिए हे राजन मोक्ष की इच्छा करने वाले मनुष्य को इसका व्रत अवश्य करना चाहिए वैश्णव और मेरे जिन भक्तों ने भाद्रपद महीने में वामन जी का पूजन किया है उन्होंने मानों तीनों लोकों की ही पूजा की है वामन जी की पूजा करने वाले मनुष्य भगवान के समीप वास करते हैं इसमें कोई संदेह नहीं है जिन्होंने कमल नयन भगवान वामन जी की कमलों से पूजा की है तथा भाद्रपद्र के शुक्ल पक्ष में जयन्ती एकादशी का व्रत किया है उन सभी मनुष्योंने संपूर्ण जगत की तथा ब्रम्ह, विष्णु, महेश, तीनो सनातन देवताओं की पूजा भी की है इस संपूर्ण जगत के पालनहार भगवान श्री हरी विष्णु भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन करवट लेते हैं अर्थार्थ, सोते हुए प्रभु अपनी स्थिती बदलते हैं इसी लिए सब मनुष्य इसको परिवर्तिनी एकादशी भी कहते हैं युधिष्टिर बोले हे जनार्दन, आपकी बातें सुनकर मुझे बहुत ही भारी संशय हो रहा है आप कृपा करके उसको सुनिए हे देवताओं के स्वामी, आप कैसे शयन करते हो और किस प्रकार करवट लेते हो और हे देवेश, आपने वामन जी का अवतार क्यों लिया हे जगत के स्वामी, हे प्रभो, आपके शयन करने पर मनुष्य क्या करते हैं हे प्रभो यह विस्तार से कहकर मेरे संशय का समाधान कीजिए श्री कृष्ण बोले हे राज शारदूल पापों को हरने वाली सुन्दर कथा को सुनो हे नृप पहले त्रेता युग में राजा बली नाम का एक असुर था राक्षस कुल में जन्म लेने के बाद भी वो भगव विष्णू का अनन्य भक्त था राजा बली राजा विरोचन के पुत्र और भक्त राज प्रहलात के पौत्र थे राजबली अत्यंत दानी सत्यवाधी तथा ब्रहगणों की सेवा करने वाला था वह अनेक प्रकार के जब तथा सूक्तों से नित्य भगवान विश्णु की पूजा किया करता था, तथा नित्य ब्राह्मनों का पूजन और यग्यादी क्रियाओं को करता था, वो अपनी भक्ति और तपस्या से भगवान विश्णु को हमेशा प्रसन्न रखता था। इस प्रकार राजा बली ने अपने तप और पूजा के कारण अनेको नेक शक्तियां प्राप्त करके इंद्र के देव-लोग के साथ, साथ ही त्रिलोक पर भी अपना अधिकार कर लिया था। अपनी इसी भक्ति के प्रभाव से वह स्वर्ग में देवेंद्र के स्थान पर राज्य करने लगा इससे देवता लोक विहीन हो गए देवराज इंद्र तथा अन्य देवता इस बात को सहन नहीं कर सके और सब देवता इकठे होकर सलाह करने लगे कि हम सब मिलकर जगत के प्रभु भगवान के समीब चलें और उनसे अपनी समस्या का उपाय पूंचे इसके बाद इंद्र और सभी देवता अन्य रिशियोन के साथ मेरे पास आए इंद्र ने प्रिथिवी पर मस्तक लगा कर सूक्तों से मेरी स्तुती की और देवताओं के गुरु श्री ब्रहस्पती जी सहित बहुत प्रकार से मेरी पूजा की फिर मैंने वामन रूप धारण करके पांचवा अवतार लिया और फिर संपूर्ण ब्रह्मांड में फैलने वाले अपने अति प्रचंड और विराट रूप से मैंने उस सत्य प्रतिग्या वाले दानव राजा बली को बालक स्वरूप से ही जीत लिया युधिश्ठिर बोले हे देवताओं के स्वामी हे लीला पती आपने वामन रूप से उस दानव को कैसे जीत लिया यह बात मुझ अपने भक्त से विस्तार पूरवक कहिए भगवान श्री कृष्ण बोले मैंने ब्रह्मचारी वामन रूप धारण करके राजा बली से प्रार्थना की कि तुम मुझे केवल तीन पक भूमी दान में दे दो वही मुझे त्रिभुवन के समान है और इससे तुम्हें भी तीन लोग के दान का फल प्राप्त होगा हे राजन इसमें विचार करने की आवश्यक्ता नहीं है मेरे ऐसा कहने पर राजा बली ने गुरु शुक्राचार्य के अने को नेक मना करने के बाद भी अपनी दान देने की प्रतिग्या के कारण मुझे अर्थार्थ वामन ब्राह्मन को तीन पग भूमी देने का संकल्प कर लिया राजा बली के संकल्प का वचन सुनते ही वामन अवतार अर्थार्थ मैं साक्षात विश्णू अपना आकार बढ़ाता गया और इतना आकार बढ़ा लिया कि भू लोक में पैर, भूवन लोक में जंगा, स्वर्ग लोक में कमर, मह लोक में पेट, जन लोक में हृदय, तप लोक में कंठ, और सत्य लोक में मुख रख कर अपने शीर्ष को उँचा उठा लिया उस समय चंद्र, सूर्य आदि ग्रह और योगों के सहित, नक्षत्रगण तथा इंद्र सहित, सभी देवता और शेश आदि नाग, ये सब वेद से उत्पन्न, अनेक प्रकार के सूक्तों से मेरी स्तुति करने लगे इसके बाद मैंने बली का हाथ पकड़ कर कहा, कि मैंने एक पग से तो प्रिथिवी को नाप लिया, और दूसरे से स्वर्ग को नाप लिया हे पापरहित बली, अब तीसरे पग को रखने के लिए स्थान दो मेरे ऐसा कहने पर उस पुण्यात्मा बली ने अपना मस्तक मेरे चरणों में रख दिया और मैंने उसके मस्तक पर अपना तीसरा चरण रख दिया उस समय हे राजन, मेरी पूजा करने वाले उस पुण्यात्मा दानव बली को मैंने पाताल में भेज दिया राजा बली ने अपना सब कुछ सहर्ष दान कर दिया और उसके बाद भी वो पूर्ववत नम्र ही बना रहा मुझे पूजने वाले उस बली की ऐसी स्थिती देखकर मैं बहुत प्रसन्न हुआ और मैंने कहा कि हे पुन्यात्मा राजा बली हे मान देने वाले मेरे प्रियभक्त मैं निरंतर तेरे पास रहूँगा और इसके साथ ही मैंने राजा बली को वर्दान दिया कि चातुरमास अर्थात चार माह में मेरा एक रूप क्षीर सागर में शेशनाग पर शयन करेगा और दूसरा रूप राजा बली के पाताल में उनके राज्य की रक्षा के लिए रहेगा मैंने उससे कहा कि हे बली मैं सदैव तुम्हारे साथ रहूँगा इस एकादशी को विश्नु भगवान शेशनाग पर सोते हुए करवट बदलते हैं इस दिन त्रिलो की नात श्री विश्नु भगवान की पूजा की जाती है इसमें चावल और दही सहित चांदी का दान दिया जाता है इस वरत में रात्री को जागरण करना चाहिए इस प्रकार उपवास करने से मनुष्य सभी पापों से मुक्त होकर स्वर्ग लोक को जाता है जो मनुष्य पापों को नश्ट करने वाली इस एकादशी वरत की कथा सुनते हैं उन्हें अश्व मेध यग्य के समान फल की प्राप्ती होती है भगवान श्री कृष्ण बोले हे धर्म राज युधिष्ठिर इस लोक और परलोक में सुख की इच्छा करने वाले मनुष्यों को इसका वरत करना चाहिए इसका महात्तम सुनकर मनुष्य सब पापों से छूट जाते हैं और इस लोक में सुख भोग कर अंत में विश्णु लोक को जाते हैं इस पवित्र परिवर्तिनी एकादशी की कथा मैंने तुम को सुना दी है इस प्रकार परिवर्तिनी एकादशी की कथा सुनकर धर्म राज युधिष्ठिर बहुत प्रसन्न हुए और नियमानुसार एकादशी का व्रत करने लगे अपने सनातनी होने पर हमेशा गर्व करें श्री सीता राम भक्त वत्सल दिव्य संस्थान की प्रस्तुती कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेर करें अपने सुझाव कॉमेंट बॉक्स में लिखें और हमेशा रठते रहे जै श्री राम जै जै श्री राम